लास्ट में क्या कर रहे थे तो पिछले क्लास में हम लोग देख रहे थे स्पीड आफ पोजेक्टाइल एज फांक्शन आफ हाइड इस राइट और एक्सप्रेशन क्या आया था जहां पर एच कहां से मेजर किया गया है एच मेजर फ्रॉम होरियंटल लेवल ठीक है करेक्ट अब यहां देखिए तो यह पॉइंट तो हम लोग हम सब लोग लिख लिए थे थे न कि पोजेक्टाइल मोशन ने पोजेक्टाइल का दिरिंग होल टाइम आफ फ्लाइट से में स्पीड दो बार दिखने को मिलेगा इसका मतलब है कि एसे बी तक यह मेरा किया है टाइम आफ एसेंट और टाइम आफ ऐससेंट में H increase करेगा, यहां देखेगा, और H increases then what about speed? Decreation. तो आप खुद बोल रहे हैं, H increases, speed decreases. H max, तो V means? Zero. Not zero. यहां पर speed बना हुआ रहता है. यहां पर speed रहता है. X component तो बचा हुआ है, न? Bike company, speed का मतलब सिर्फ x component, bike component दोनों का VX square plus VY square root over. इस स्पीड बोल रहा है मतलब फेलोसिटी का मैनिचूड not component राइट तो क्या सच में यहाँ पर पार्टिकल का स्पीड जिरो होता है जिरो ने कवा तो यहाँ पर गिर जाना चाहिए राइट यहाँ पर स्पीड रहता है और इस स्पीड का बजा रहता है एक्स कंपोनेंट का एक्स कंपोन तो रहता है ना during whole time of flight that's why आप ए बोल सकते हैं कि A से B तक height increases, speed decreases, right तो height max, speed mean, correct इसका मतलब minimum speed कहाँ पर रहेगा, maximum height पर, right इस यहाँ से logic क्यों हे हुआ, इसका मतलब height maximum, then B क्या रहेगा, minimum, और B minimum भी कहाँ रहेगा, H max पर, तो B minimum के लिए वहाँ पर H का value कितना पूट करेंगे आप लोग, H max पूट करेंगे, H max पूट करके देखिए तो कितना होता है, first, H max का formula तो जाज है न, U square sin square alpha y, g, g या 2g, U square sin square alpha y, 2g था, right, put किजिए, solve किजिए, भाई, ये तो हम लोग का रटा हुआ बात है, यहाँ देखिए, sir, ये तो पहले से पता है, कि speed बोलिया का, तो मुझे ये निकालना पड़ेगा, right, और B पे A value कितना, तो नहीं लागता है, sir, पूट का मॉडलिस रहेगा, अब BX तो constant, इसलिए, solve करने से पहले ये value हम लोग को पता था, बाटे हम लोग क्रोस चेक कर रहे थे, कि फर्मूला तो सही है, बिल्कुल फर्मूला, सही है, correct नहीं, okay, और B से C तक, height decreases, then what about speed, then height minimum, minimum height कितना रहेगा, 0, स्पीड, इसका मतलब स्पीड maximum कहां पर होता है, point, yes, अरे दुबारा तो बताने का requirement नहीं है, कुछ point लेते हैं, ए point का नाम P1 है, और इस point का नाम P2 है, और इस height का value H1 है, तो P1 और P2 पर different speed रहेगा और सेम रहेगा, same रहेगा, very good, A है P3, और A क्या है, P4, H2, तो यहां भी क्या रहेगा, speed नेकालने के लिए बस H2, तो H2 तो दो बार मिलेगा, that's why, क्या बोल सकते हैं, V P1 equal to speed ball ground, not velocity, velocity बोलने का मातब direction भी associate हो जाएगा, right? तो V P1 equal to V P2, V P3 equal to what? V P4, very good, तो मुझे लगता है कि projectile का मोटा मोटी concept हम लोगा, killer हो गया है, right? थियोरी का, पोगया? चेलिए student, यहां देखी तो, range पर चुके हैं, फिर भी एक बार लिख रहे हैं, R equal to क्या है? जब बोलें, u square sin 2 alpha y, j, correct? एक काम कीजिए, u का value 10 meter per second, कितना? 10 meter per second. और alpha दे रहा हो 30 degree, range निकालिए, range क्या होगा? range क्या होगा? और H max क्या होगा? और time of flight क्या होगा? तीनों भाइलों बताएं तो, भाइलों तो, भाइलों एक्जक्ट कल्कुलेट करके, –5, range माइनस में आएगा क्या? G का value यहां में, put क्या हुआ है, magnitude है, right? range का value कितना, first? yes, और H max कितना? H max? value ही तो, put करना, H max का क्या फर्मूला हता है, U square sin square alpha by 2G, right? yes, yes, what is H max? कितना? कितना हो जाएगा? 1 by 4, D by by 20, 5 by 4, very good, H max कितना? 5 by 4, हमदू और और time of flight कितना? 2 to use sin alpha by j, value बता हैं, first? one second वन सेकेंड, वेरी गूड, चलिए, यहाँ देखियेगा, सेकेंड कोशन यह है, यू कितना, अल्फा कितना, आर चाहिए, एच मैक्स चाहिए, और टाइम अफ फ्लाइट चाहिए, कौन सबसे फास्ट कल्कुलेट करते हैं, इस केस के लिए, किति अएन है, खास्च बहुड़感, कितना कितना, जाहिए, प्लेट वेरी यिवर की ist पहाँ है, एचन remedy, एच बहुड़करें, डच तरी एक बहुड़करें, होँ आर कितना या मैंनि 1 किस कार है यहां पर एपर कले होगा और किसी का मैंनस आ रहा है तो है降्ध शुका एंफ शुका टाकिव किसे रहे है या Lawrence मीर कुल उसस्याटिय ऑ्यार window मैंनिचूड राइट जीक जहां पर रहेगा वहां पर जीक के बदले माइनस टेन मत पूट किजएगा यह नहीं पूट करना है ठीक है वो माइनस का कहानी खतम हो चुका है करेक्ट ना चलिए आर कितना आया सेकेंड कोश्टन का फाइब रूट थ्री हैं आना चाहिए करेक्ट और एच मैक्स कितना कितना और टाइम अफ लाइट रूट थ्री सेकेंड करेक्ट है ना इतना ही आया होगा दोनों में इक्वल क्या रहा राइडम प्रोल लिया हुआ नहीं था वाट रिफेसन ऑप कंप्लिमेंटरी एंगल तो इसा कोई भी दो एंगल जिसका सम क्या है ना इंट एंट एंट एंगल उसको बोलता है एक तुसरे का कंप्लिमेंटरी एंगल तो यहां पे 30 और यहां पेली यहां 60 क्या 30 और 60 एक for a given speed का मैं speed is keeping constant for a given speed दो एंगल पे range equal रहेगा और दोनों एंगल के बीच में relation क्या रहेगा complementary angle क्या रहेगा complementary correct ना लिखे एक लाइंग यहां से observation for a given speed for a given speed for two different angle for a given speed for two different angle range will be equal provided both angle are complementary angle of each other provided both angle are complementary angle to each other provided both angle are complementary angle of each other यहां दिखिए है तो इसके लिए अगर it is very important to note that यहां दिखना है सबको अगर इसके लिए मैं numerical example नहीं भी लेता तो without taking the numerical example यहां से भी proof कर सकते थे for example range का formula फिर से एक मार बोलेंगा सब लोग very good और alpha का complementary angle क्या रहेगा alpha का complementary angle क्या रहेगा तो क्या इस beta को हम अलफा का complementary angle बोल सकते हैं तो alpha के बाद ले अगर beta put करते हैं सेम speed के लिए क्या put करते हैं correct तब formula क्या रहेगा u square sine 2 और alpha के बाद ले क्या 90 minus समझ रहे ना मतब sine beta और divide by z कितना लेखिएगा sir u square sine 180 minus 2 alpha लेख सकते हैं bracket open होगा तो हाया ना और आप सब अब लोग पढ़े हैं sine 180 minus theta होता है sine theta sine 180 minus theta equal to what? sine theta very good इसका sine 180 minus 2 alpha क्या हो गया? sine 2 alpha different रहेगा है same रहेगा? same रहेगा same रहेगा इसलिए मैंने ऐसा बोला ठीक है? अब तो बिल्कुल proof हो गया? इसका मतब same speed के लिए दो एंगिल मिल सकता है जिस पर range क्या रहेगा? same रहेगा बटो दोनों एंगिल के बिचे रिलेस्टन क्या होना चाहिए? complement यह पूछा जाएगा याद रहेगा ना? अब दो कुला टा चाहिए यह 15 x 2 है क्या? यह 15 x 2 है क्या 10 x 5 एक प्रेटा वोरे है यह 15 x 15 अब प्रेटा रहेगा यह बाच्छे कीशे है अब प्रेटा इस ब्रेटा जो अब यावेगा यहां देखना है तो जो मैंने प्रेवियस एक्जामपल लिया था जो मैंने प्रेवियस एक्जामपल लिया तो एक में एंगल कितना था 30 और दूसरा में एंगल क्या था 60 तो अबिस्ति 60 बाला थोड़ा सा और इधर रहेगा 60 तो नहीं था कि 60 से दोनों का रेंज डिफेरेंट था या सेम था यू और क्या था 30 डिग्री और यू एंड सेम यू 60 डिग्री तो किसका थोड़ा इंगल जादा रहेगा अधर दोनों में रेंज किया था अगर इसका time of flight T1 है तो इसका time of flight T2 अगर इसका range अगर R1 तो इसका range माल लते हैं बट relation क्या है ऐसे objective पुछा हुआ था एक ही question में सारा बात राइट विचे तो following relation are correct पहला option में R1 इकोल टो R2 इन तीनों के मिला के objective पुछा हुआ है ना H1 greater than S2 and T1 less than T2 कुछ भी option sit करना है पहला option हो जाएगा second option R1 greater than R2 जा option ही set करने के लिए दिया गया है तो कुछ भी बोल सकते है T1 greater than T2 and third option R1 equal to R2 S2 greater than H1 इसको problem ही बना लिए हम लोग राइट a T2 and T1 a last option none of this कर देते हैं कौन सा option करेक्टर हेगा ठीका ना बोले पिछले क्लास आपको पढ़ाये थे range किस for a given speed किस angle पर range maximum होता है तो कहीं ऐसा तो दिमाब नहीं आ रहा है कि दो angle के range maximum रहेगा तो 45 degree complementary angle भाई 45 ही रहेगा इसले range दो नहीं मिलेगा maximum range एक ही मिलेगा for a given speed right बाकी के लिए 2 angle मिल सकता है जिस पर range क्या रहेगा equal रहेगा but 45 तो बिलकुछ बीचका हो गया नहीं 15 degree पे और 75 degree पे different range रहेगा 15 plus 75 right 15 degree के complementary क्या है 75 है तो for a given speed different range रहेगा same range फर्क किस पर आजाएगा maximum height or time of flight maximum height and time of flight correct na लिए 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 को से लिए लिए question आप कुछ example लेते हैं projectile का ठीक है almost मोटा मोटी projectile का theory पढ़ा दिया अब हम दो problem practice कर लेते हैं projectile is projected with initial velocity u projectile is projected with initial velocity u and u is this one u is this one पहला find range maximum height and time of flight find range maximum height and time of flight अरे एक बार project कर दिये तो हो गया motion under gravity solve कीज़े इसको से sufficient information दे दिया गया है अप्ट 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 अखि बुटा है बाल बाल आड़ास की जिले कामीदे पर दो पामीजिय है कि अ apresentका जोजा की तरहा है कि मी एत हो असमय है जा उने कि उलेको असमय है पर असमय है करना चाहिए, यू पढ़ा रहे हैं इसी चीज के लिए कि आप क्लास में जो टॉपिक कंटिनीव चल रहा है उसको तो कमें देखकर आएंगे ने, कहां पर डिफकल्टी हुआ, लास्ट बेंच, क्या प्रोलम हुआ इस प्रोलम के लिए, अंगल, इस प्रोलम के लिए जब मैं कर रहा था तो डिफेशन इसली किया रहता है और बहुत बोक्स बना रहे थे, राइट? यहां देखियेगा, इसमें से प्रोलम के लिए अंगल प्रोजेक्शन राइट? भाई, रेंज का फर्मूला और इन्ज फर्मूला यह था, आपको, यहां से वहां आये थे, राइट? देखिये कितना बड़ी, भाई, कोश्चन सेट करने लाग सब पता है, कि आप कहां भी फर्स सकते हैं, करेक्ट, फर्स्ट मेथा, इसको सॉल्ब करते हैं, सेकर मेथा आपको फर्मूला पर भी आ जाएंगे, इवेक्स था, आपको इवेक्स नहीं पता है? एक सेटने काम था, राइट? सरे तो बिल्कूल ट्रेप होगे, चकमा खागे नहीं, कितना हो जाएगा? जितना जर्में आप अंगिल निकालेगा, उतना जर्में अंसर आ जाएगा, राइट? उनलाइन अस्टुएंट, समझे टेरिवेशन का इंपोर्टेंस, करेक्ट, असेकेंड में क्या था? एच मैक्स, एच मैक्स का फर्मूला, नो डाउट आप बोल रहे हैं, यू स्कॉर साने स्कॉर अल्फा वाइट टू जे, राइट? बड़ उसका ओरिजिनल कॉनसेप्ट एटा? यू भाइ तो अपके हाथ में है ना? तो रेटिमेट और बढ़िया किये हैं, निकाल किते दिये हैं, यू भाइ क्या है? थ्री क्या स्कॉर बाइट, टू इन्टो 10, राइट? कितना? 9 बाइट 20, ए हो की हमैक्स, और वाट टाइम अफ फ्लाइट? बुलिए भाई 2 u sin alpha y g बट ये था 2 u y y g नहीं तो 2 into 3 y 10 कितना सेकेंड 0.6 सेकेंड करेक्ट सरक एक्जाम में नहीं क्लिक किया तो क्या करेंगे बाट डिफकल्टी है पढ़ना पड़े का बिदार से थोड़ा नहीं बहुत पढ़ना पढ़ेगा भाई हम लोग यसे पढ़े हैं जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ इससे पहले तो रेलिटी से बाकी फोजाना चाहिए सबको यह कोता है नहीं कि इदम बिल्कुल हवा में उड़ रहे हैं थोड़ा नहीं कि इदम बिल्कुल ऐसे फ्लाइ कर रहे हैं अभी गरांडेड रही है धर्ती पकड़ के क्योंकि आभी आपको बहुत कुछ शिखना है राइट और बहुत महिनत कि जिए पर आपके साथ सुभा ही का और बैश का कुछ श्ट्रेंट है कमसा आप दो साल एडवांस तो हो इस वासे कॉंफरेंस भी रहना चाहिए इसलिए सही टाइम से सब कुछ अस्टार्ट हुआ है तो जितना भी मैक्स्माम आभी no one care for you कि आप कैसे दिख रहे हो हो who care अब बाहर निकले कोई आपो देख भी रहा है आप अच्छे दिखते भी उसे क्या फर्क पढ़ जाएगा जब तक आपके वास कुछ है नहीं तो कोई खराब दिखते रहेगा जैसे बोलेगा मैं आयम से पास आप हूं आइटी से देन महौल बन जाएगा नहीं बनेगा इसलिए और अच्छे दिखते हैं और पालेटी भी हो गया तो प्लैटनम पर डाइमंड हो गया अब अब अच्छे और बहुत अच्छे हो जाएगा मतल přुधा तो बहुत कुछ है मतल्म बैट यस कोश वो गया तो अच्ता हैं अंच्छी खुष हो गया तो यह और पको बन सकता है लें पहले खुद को दो बचायेएगए लेंब्किदे कहने अपने पास कुछ नहीं है और अकन सेल्फिस भी राना है पहले खुद को बचाएंगे तब दूसरे को आपको तैरने नहीं आता, दूसरे को बचाने के लिए तो आप तो डूबिए कही बचना तो उसको भी डूबा दीजिएगा इसले पहले आप क्रेक कीजिए चीजों को, एक्जाम को, उसके बात किसी को हिल्प कर सकते हैं असरी चलो मेरा भी तो हुआ नहीं तुमको हेल्प करते हैं सर अगर एक्जाम में यह नहीं याद रहेगा तको जनरली एक्जाम में याद रहता है, यूस स्कॉर साइन टूलफावावाई जे, राइट तब क्या करेंगा, तब भी बन जाता भाई कम से कम दिखते हैं मैं कितना बर प्रोजेक्टाइल का डैग्रांब बनाता हूं देखें, कभी बहुत हैं तो आपको सारा फर्मुला लगाने के लिए क्या चाहिए था कितना भैलो रूट रूट 3 वेरी गूड और क्या चाहिए था आंगिल क्या 10 अलफा इक्वल टू यजए बाइस गोड़ सकते हैं यह सर्क्लाइबा मुझे था म्हाँ अलफा से मतलब नहीं था मुझे शाइन अलफा व क्या न्यू अलफा था किसे मतलब था तो तैन अलफा एकोड़ थी वाइट टू तो क्या है यहां से साइन अलफा निकल जाएगा हम लोग नाइन्थ क्लास में ट्रिगुएंटी में ऐसे पढ़े हैं पर्पेंडिकुलर भाई बेस नाइन्थ क्लास में पढ़े थे राइट टैन अलफा देलिके साइन अलफा कोसा अलफा नहीं कल सकते हैं यह वहाँ इसको अलफा मालनेते हैं कितना हो जाएगा तो क्या भँःत्रot gauge प्रेशन अलफा निकल जाएगा सब घार पर बनाते तो बिधाउड प्रेसर बन जाता है क्लास में बहुत प्रेसर रहता है राइट तो यह प्रेसर तो एक्जाम होल में भी रहेगा यह बेटर रहने कि प्रेसर को टॉलेट करने के लिए सिख रहे हैं बड़ साइन टूल अलफा को थोड़कर लिख पाएंगे यह स्क्वार टू साइन अलफा कॉस अलफा वाई साइन अलफा का पाता है और यह अलड़ी निकाल चुके हैं अजीब पता है रहे निकल जाएगा खरेक्ट उसके बाद सर एच मैक्स गोलिए यह स्क्वार साइन पता है, निकल गया, what about time of flight, 2U sin alpha Y, G, sin alpha पता है, U already निकाल चुके है, तो अगरा गल्पती से by mistake, आप भूल भी गया, पहले बात तो नहीं भूलना चाहिए derivation, जितना दर में उसा आप काम कीजेगा, आइंग निकालने का, उतना दर में अंसर आ जाएगा, time बच जाएगा, this is the perfect question for neat, not for J men, is J men के लिए बहुत आसान question हो जाएगा, ये था 2 second question, right, उठी तो करना था, but कोई बात नहीं है, आज तो देख लिएने का ऐसा भी आ सकता है, अब तो बन जाएगा, okay, 2 method हो गया, 2 method हो गया, आज घहर पे quick revision कर लिजेगा, electronic confusion का, जितना theory पढ़ाया हो ना, नोट्स तो होगा, कल जितना भी question रहता है, उसमें maximum question बनना चाहिए, हर type का question दूँगा, जितना भी पढ़ाया हो, poly से लेके, parameter, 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 सब कुछ, A to Z, अब proper guarding किया जाएगा, यहाँ पर जितना भी center पर, जितना भी टेस्ट होता है, वह ऐसा नहीं और आपको सिर्फ एक pen रहेगा, सब कुछ, OMR मिलेगा, टाइन कल ही मिलेगा, दो बज़े आप आजाईएगा, अभी तो कमजब आपको टॉपिक बता दिया है, लिए ट्वेल्थ क्लास के बच्चे को तो कुछ टॉपिक नहीं बता रहा है, आजाएग, टेस्ट देंगा, स पढ़ा हुआ है, और कहीं से रिकॉल कीजिए, इजाम में तो वहीं करना है आपको, इसे लिए, एक बहुत आसान क्वोस्चन पूछा गया है, यहां देखेगा, यह दो जगा आया हुआ है, याई ट्रीपेली का दूसरा नाम, स्टुएंट, एक जो मैथ बहुता है, जो बुले थे, एप डाउनलोड करने, उसका नाम क्या था, जे इमेन, उस सब लोग डाउनलोड कर लेंगे, कुछ बच्चे जो यहां पर मैथ नहीं कर नहीं पता होगा, ता मुझे बढ़ाता यह, तो जो मैं सब एक बात दिखा कर दिखा है कि उसमें कम कॉस्टन है, रहना चाहिए थे, 1978 से लेकर तिल नाउ, राइट, तो उसमें एक एक चैप्टर में, जितना भी तक जे इमेन वाया कॉस्टन सारा है, उससे बेस्ट प्रिप्रिप्रिशन हो जाएगा, जे मेन तक के लिए तो बबाल प्रिप्रिशन ह तो बन जाएगा नीट का, अब इससे करते हैं बाद में बिल्कुल टाइम नहीं मिलने वाला है, ठीक है, जो चैप्टर में ख़तम करते जा रहा हूं, नॉन किल्चा का तो तो देतने अशाइन्मेंट, आप अटेंप्ट लेके तो रेडी है, नहीं बनाव मिरा जिस्क है, बाद आप तो मैस्में टेम देलिये हैं, ओके, यहां देखिए, लिखे तो, इफ किनेटिक इनरजी अप्रोजेक्टाइल, if kinetic energy of projectile is k 1 at point of projection, if kinetic energy of projectile is k 1 at point of projection, then what is kinetic energy of projectile at maximum height, in terms of k 1 और a angle दिया हुआ है, यहां पर दिया हुआ है kinetic energy कितना, k 1, और angular projection, तो maximum height B पर kinetic energy चाहिए, projectile का, कौन सा energy, kinetic energy, in terms of k 1, यहां यहां का बहुत पहले पुछा हुआ कोस्टन है, यहां पर kinetic energy प्रोजेक्टाइल का k 1, तो B पर maximum height पर kinetic energy, kinetic energy, projectile का क्या होगा, in terms of what, k 1, तो यहां पर k 2 मान लेते हैं, क्या मानते हैं, अब बाद में k 2 को k 1 के term में represent कर देंगे, राइट? है, चुप लादी गळाम, जई बाद में लेधे लेकारा, तेज़ से सथाग्स कॉक्टर का का कि यहां थे तो Ima, क्यों वेक्टर आद में हैं, मेरे बास पोजटायल का सिर्फ Dust Das means 100 problem. पोजटायल का सिर्फ दिवमगSuper, 100 problem है. आप तो तो आप को डिस्ट्रूबिट करेंगे, रिष्टा मेसा थो छोड़ेयों, सिर्फ बोजटायल का 100 है. ये 100 बना ली जा Tail, इस तिरफ Kindern कोशन कशूटेगा, बहुत आसान है भाई काइनेटिक इनलजी का फर्मॉला लिख देंगे और कोस्टन बन जाएका राइट वाट फर्मॉला भी स्कॉर ना तो भाई काइनेटिक इनलजी अट पॉइंट ए तो लिए क्या लिखेंगे यही है ना इस इकाब़ी तो नाम क्या है के वन के टू कली क्या लिखेंगे हैगा यहां पर मालते है क्या विलोसुटी वी तो के टू इकल को ओट हाफ एम भी स्कॉर अब लिख अल्फा क्या होता है यहाँ पे जो speed रहता है उसके लिए सिर्फ x component responsible है यहाँ पे speed निकाल आप लो निकाल पाएंगे ऐसे vx square plus watt बट यह भेले तो 0 ना ओके आप vx तो constant ओके half m मुझे तो u square cos square alpha और cos square alpha कितना 1 by root 2 का whole square 1 by 2 तो क्या लिख सकते हैं 1 by 4 m u square क्यरक्ट ना तो भाई k2 by k1 कितना हो जाएगा 1 by 4 m u square divide by 1 by 2 m u square m u square m u square आपस में cancel हाँ मच हाफ then k2 equal to कितना k1 by 2 by 2 अब इसको रटना नहीं है ऐसा नहीं कि आप कुछा स्टून्स कोचेगा अच्छा यहां पर जितना काइंशी रहेगा उसका आधा यहां रहेगा यह इस एंगल के लिए है इस एंगल के लिए है एंगल चेंज होगा तो बहलो कुछ और हो जाएगा राइट इसको प्रोफल करना है इस काइंड अफ प्रोलम बट अब तो बन जाएगा तो बन जाएगा कोशन एक कोशन कितना टाइम डिजर्व करता है और इसलिए बताजिएगा क्या सच में वन मिनिट लगाजिएगा इसमें फर्मुला ही तो लिखना है दिस दिस अन दिस एक कोशन ने बना के अच्छा लग रहा थी थोड़ा रुकेंगे एक कोशन हाड़ी थर्टी सेकंड डिजर्व करता है जो टाइम लिप्टेस हैं का तो थर्टी या फोर्टी वाइब सेकंड इसलिए बना के बबल करके निकल गए अलर भी तो करना पड़ेगा सिखने के टाइम पर स्व प्रेक्रीक्रीिस के ऍाइम पर मेकिट फास्ट आये इनर्सीया डेवलाप कीजिए घेर पर पर रहते हैं तो प्रोलम मेन कोशित पिजिए कोशन पढेंगे बहुत सान दिमाग से बनानेने फस्टहλαब मैंड से क्या दिया हुआ क्या निकालना है बनाने टाइम पर कल्कुलेशन फास्ट कीजिए काल्कुलेशन स्लो हो गाए मतलब नहीं सिलक्षण हो गांतों नाइन अर्फ क्लास के बज़े से स्थेक्सन नहीं होगा, मल्टिप्रिशन इडिभेंद के बज़े से, बहुत सरा स्टुने कर देखता हूं, बहुत कॉंसुलिया अच्छा होते हैं, बट उनका स्पीड बहुत गंदा होता है, कल्कुलेट ही नहीं करना चाहते हैं, उनको 2 plus 2 equal to 5 कर लिखेंगे, 2 plus 2 और मॉबाइल से करना स्टाट करेंगे, आप लोग भी करते हैं ना कभी को, तकि accept भी कर लिए, सर मैं मिस्टेक कर रहा हूं, ओके कोई बात नहीं है, मत किजिए, अचाहनक से डेवलप नहीं होगा इस्पीड, फिलिज घर पे भी मॉबाइल कम से कम इसको जिए कल्कुलेटर के लिए, कितना भी बड़ा कल्सकर है, वही आप तो का हैविट बन जाएगा, बाद में यहीं कॉलेज में कल्कुलेटर एलाउट होता है, सच में एलाउट होता है, वहाँ उसका नाम ही रहता है इंजिरिंग कल्कुलेटर, बहुत पुछर रहता है, इंटिग्रेशन डिफरेंशन सब से रहता है वहाँ पे, बट यहाँ पे मत ही उसकी लिए, एक बढ़िया प्रॉब्लम लिया जाए, पुछर क्या एक एक वहएशन देकियों ट्रेजेक्टरी पुछरा टाल हो आ है, प्रिफले क्लास से बता थे थूट है, बाइक्कॉल टू एक्स मानस बीएकस स्क्वाइर ? खुर मेरे गोड देखिए, दिया हुआ यह रहेगा, पि इतना बोला रहेगा, ए भी नहीं बताया रहा है कि किसका trajectory है correct पहला question find out range second question time of flight and third question maximum height solve गीज़ए एक और question लिए also find out speed of projection and angle of projection speed of projection and angle of projection कितना बढ़ी है रहा है यहां देखे को trajectory देखे कितना सकुछ कुछ लिए क्या दिया है और क्या पूछ रहा है right एक कोस्टन में यहां से इंफ्लेंसिकल रहा हूं यहां देखेगा एरोडो में एक कोस्टन ऐसे by equal to a x minus b x square यहां देख लिए जगा एक बार अतर पूछा गया है range time of flight and maximum height in terms of a and b तो वही तो बात है यहां पर बट एक पूछन थोड़ा आपको लेंदी लेगा क्यों a का numerical value नहीं है तो अंसर a और b के टब में रहेगा और उसी को मैं थोड़ा क्या किया आसान बना दिया ठीक है numerical value देखकर ठीक है ना पर बनाने का तरीका अलग रहेगा यह सेम रहेगा अंसरा हूआ मकली अंसरा ओ स्वट्खने waynes अंसरा आसाल ya कि उसा प्रावा बनाने को यह क हो शचेखकर भी कि मैं भी कमा alईख ये लितस्वेसरा घपकर्थी मैं जाउन ऀर इन हम रहारेगा मैं बनाorship कि एक इक अ क कि झाल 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 देखिए एक कोश्यन में पुछा हुआ है तो यहां के राद जो भी पुछा गया है उसमें मिनमम रिक्वाइर्मेंट क्या है कि साइन अल्फा नहीं साइन अल्फा का वहलू पता चले तो काम बन जाएगा तो जब भी ऐसा कोश्यन रहेगा तो सबसे पहले इसके सामने टैन अल्फा या टैन अफाइंट pact है औ और माइनस आफ जी एकस स्क्वाइर भाई मैं गी बन ऐस्सक्वाइर कोश्यन अल्फा और कंपैर किजिए नहीं झाथा कि यहांपे टैन अल्फा का काम फ्यर कर रहा है organ इसका ःण अल्फा इक्वेल तो तो 4, आप 4 को क्या 4 by 1 लिख सकते हैं, तो वहां से perpendicular by base, अभी same example तो अभी just clear था, right, तो क्या यहां से sin alpha निकल जाएगा, कितना 4 by, yes, और cos alpha equal to 1 by, और अगर alpha पुछेंगे तो tan inverse 4 कर दीजाएगा, हो गया, तो आपको tan alpha equal to 4 का value angle पता है, मुझे तो नहीं पता है, तो वहां पर क्या कर जाएगा, ऐसे लिखेंगे, correct, okay, तो alpha पता चल गया और sin alpha, cos alpha भी पता चल गया, right, अभी यहां देखिए, इसका काम कौन कर रहा है, 5, 5, yeah, तो क्या 5 equal to g y 2 e square को दिमाग और derivation सही से किया है, और observe करते हूँ चले हैं, और mind को सांथ क्यों है, question पक्का बने कहीं बनेगा, और एक question हो गया, sir, इस question का label दीजिए, इन need से उपर, इस J main का label का हो गया, क्यों की question of trajectory देखर सब कुछ पूछ रहे हैं, right, पला बाद तो इस formula को याद रखे हैं, और इसको क्लिक करेंगा उनको न, इसे हम लोग, मैंने आपको हिंड दिया, तो अच्छा, ऐसा होना चाहिए था, बनने और नहीं बनने में difference किया है, मैंने बता दिया तो आसान हो गया, अब एक बार आप इस तरीके से देख लिए, इस इस तरीके से देख लिए, जब भी revision करना होगा, always follow my class, class notes, उसमें हर type का problem ले रहा हूँ, ठीक है, और complete package रहेगा revision के लिए, लास्ट मोमेंट के लिए, जब भी आप पुछेंगा revision कहां से करें, तो complete रहेगा, ठीक है, अबसको revision के जएक है, तो हार टाइक को problem होँआ पे मिले ले चुका होगा, this is not the class for 11th final exam, A to Z physics इसमें हो रहा है, मत्तों इसमें मैं complete race and motion लेके चल रहा हूँ, बाकी तो आर के से रहा है, रोटेशन, इसको लेक्जाम के लिए बन जाएगा ना, question बनना चाहिए, चाहे वहाँ तक समझे या नहीं समझे, exam का question बन के आना चाहिए, ठीक है, बाकी तो पिछे से मैं पढ़ाऊंगा, असाथ में question, वहाँ पर question, सर से भी पुछा कीजिए, नहीं तो आपको लगता है कि सर नहीं, तो मैं, इसकोल के exam के लिए लग से assignment दे दूँगा, आप लोगको, बिस्विस question का, चोटा-चोटा question, बच्चा टाइप, है मेरे पादे, चोटा-चोटा question, जिस्कूल के exam के लिए है, ठीक है, नेक्स टाइम से मैं देता हूं, करता हूं उसको, लेकिन नहीं करते हैं कि दखे, इतना आप लोग का life hectic है, और पीछे से मैं topic को पढ़ा ही रहा हूं, तो मुझे confidence है कि जब मैं Newton's law of motion पढ़ा हूंगा, तो वहां आप में खुद ही सब कुछ करवा दूँगा, तो arithmetic उसके बनेगा ही बनेगा, ठीक है, ओके everyone, 5, 10 करदें, 2, e square, और cos square alpha के बाद कितना लिखेगा, 1 by 17, तो क्या यहां से e square equal to 10 into 17, 10, अब आई 10 करते हैं, के ता, 5 into 5, 2 into 5, 10 or 10, U equal to, root 17, U nिकल गया, तो भाई, sin alpha भी nिकल गया, cos alpha भी, तो अब यहां पर जो भी पुछें को निकल जाएगा, range क्या होता है, U square by space, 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 17, correct ना, और sin to alpha को क्या भी चकते हैं, 2 sin alpha, cos alpha, अब आई G का value 10, तो 17 into 2, sin alpha का value वहां से उठाई है, 4 by root 17, और cos alpha पुट के जिए, 1 by root 17, 1 by root 17, आई भाई भाई 10, ए और ए ए कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचा, 8 ना, 8 भाई, 10, 0.8, तो range निकल गया, अब क्या H max निकाल सकते हैं, फर्मूला क्या, by 2 G, u square का value 17, sin alpha का value आपके सामने है, 4 by root 17, तो कितना हो जाएगा, solar by 17, 16 by 17, और दिवाई भाई 2 into 10, 17 और 17, कैंसिल, कितना हो जाएगा, एवर्यवन, 4 by 5 by 4 by 5, 16 by 15, 16 by 15, कितना, 4 by 5, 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 तो कितना 0.8, यह बड़ा उनिक हो गया, नही है, range of maximum height, match कर गया है, range and, यह भी एक question पुछा हुआ है, मजाक नहीं कर रहा हूँ, तो इस पर question क्या रहेगा, इस पर question ऐसे बना सकते है, for a given speed of projection, इस पर थियोरी निकल क्या गया, for a given speed of projection, find the angle, for which range becomes equal to h max, इसको question बना लेंगे अभी, right, for a given speed of projection, find the angle for which, range becomes equal to h max, correct na, 0.8, ठीक है, उस पर क्या निकलना था, time of flight, how much, 2 sin alpha by, g, ते 2 हो गया, और u कितना या है, root over 17, और sin alpha कितना, by 10, कितना हो जाएगा, अब इसे मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, coincidence होगे नहीं, बट ऐसा नहीं भी हो सकता है, इस चांस की बात है, बट एक्जामपल, अस्टुएंट में कुछ सोच कर नहीं लिया था, random लिया था, ऐसा है कोई planning था, कि 3 हो एककोल दिखा देंगे, okay, तो equation of trajectory देखके, बाकी 3 पूछेंगे तो अब तो नहीं कर जाएगा, किसको आटा है, for better practice, एक और question ले लिया जाजा इसी टाइप का, झाल, find the range, maximum height and time of flight, find out range, maximum height, time of flight, झाल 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 5 meter, sorry, H max कितना होता है? H max equal to what? 0.25 and time of flight? 1 by 2 1 by 2, 2, 5 देख लिजे, अंसर क्या है? अंसर क्या है? H max? H max 0.5 ही आया है, क्या? 1 by 5 1 by 5 sin square 4 by 5 and divide by 20, right? Yes, sir. 4 or 4 cancel? 5 by 20, right? 1 by 4 1 by 4 4 4, मतलब 0 point ठीक तुथा? 1 by 5 1 1 calculation ठीक रहा है, समझ में आ गया? 1 by 5 2 by 5 10 by 5 1 by 6 1 by 8 1 by 5 तो आप की को देखना पड़ेगा. 1 by 5 1 by 5 1 by 5 चलिए, कोई बात नहीं है. इतना ने problem projectile कर मिलेगा assignment दे देंगे, को उतना करते करते है फर्मूला बिल्कुर रट जाईएगा. कर दूंगा, एक और प्रोम लिया जाए, for a given speed of projection, for a given speed of projection, for a question है मेरा, for two angle range are equal, for two angle range are equal, then product of time of flight, then product of time of flight, then find out product of time of flight in terms of range. Find out product of time of flight in two cases, in terms of R range, for a given speed of projection, for two angle range are equal, आपको ही पता है की कौन्स angle रहे गाओ दोनो, right, complementary angle. Then find out product of time of flight, in these two cases, find out product of time of flight in these two cases, in terms terms of what? Range. Range, क्योंको range तो equal ही रहेगा न, solve कीजे, में जे मैं न, क्योंको आधे, आए, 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 कोस्टन, जे इमें कहा है. झाल झाल यहां देखिए को यह है ना तो दो ऐसा एंगल लेना जिसके लिए रेंज सिंग रहेगा तो अब इसलिए एक अलफा लेंगे दूसरा 95 अलफा लेंगे अब करना के उपता है टी वन इंटू टी टू करना है यज च्रश्क घर वाएएए भागे है कर दूसरा करना है यह जड़ाव жиз मेंगे करना के जिएम्हा लेंगे रढ़ unrestरा काव्स उसको इन टरम्स आफ आर बताना था चलिए दो एंगल कौन-कौन सा रहेगा एक अल्फा तो दूसरा क्या करेक्ट और यू को सेम रखना है टी वन कितना लिखेगा अगर अल्फा रहेगा तो टू यू वेरी गुड अट टी टू क्या रहेगा टू यू कितना 90 माइनस अल्फा अब बाई जी कितना हो जाएगा 2U कौस अल्फा य जी इस एट राइट ठीक है नहीं करेक्ट कौस नाइस साइ 90 माइनस अल्फा इकल तो पाट कौस अल्फा तो टी टी टू को पुर्णक किजे तो टी बाई टी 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 जी जाएगा क्रणल मुंटने टी टी टाएगा टी okay किस्ते टी टी संहुपर साइन टी टीटाएगा,ी बाई ऄस्टाएगा एगा दी, तो 2U यह ना और this is equal what? और this is equal what? और correct ना? तो 2 र भाइस जी? हाई ना? हो गया answer? तो sir, original question ने पुछा क्या गया था? यह तो हम नो निकाल लिए. अरिजिनल question ने पुछा क्या था? कि T1 और T2 ऐसे question का option था. इसाल में आपको मिलेगा. डाइरेक्टि पोफिल्ल तो R-squared, डाइरेक्टि पोफिल्ल तो R-squared, इन्वासली पोफिल्ल तो R-squared. तो यहाँ पर देखेगा. T1 और T2 यह तो constant है ना? और Y इकड़ो 2X लेकते हैं. तो बहुत सो थाएं. तो जो तो जहीं, W यहाँ पर T1 T2 तो डाइक्टि पोफिल्ल तो रहेंगे, एक जेनरल थेयोरी पढ़ लिये, अब इसी को इन बाट करना है, कभी कुछ चेंज करतेंगे, लेगिन आप conceptually और थेयोरी वाई या strong रहिएगा, तो कुछ भी पूछा जाएगा, आप वहां तर पहुंच सकते हैं, ठीका ना, समझाएं नहीं समझाएं? इसलिए मैंने बोला था, for two angle, range क्या रहेंगा, range equal for two angle, तो for a given a speed, कौन सा दो angle के लिए range equal होता है? एक complementary, जिसके रिए बात क्या रहा है, उसके लिए है, ठीका है? अगर complementary angle रहेगा, तो obviously दोनों angle के लिए range equal रहेगा, तब वहां पर T1 into T2 क्या हो जागा, 2Ry, और ये कोई theory है, तब तो 100 problem को 100 theory बना दे जागा, बाई एक general problem, it is kind of what, problem, theory हो चुका, यहां से next class, math किनका किनका है? class करके जाएगा, यह नहीं कि सब टाइड हो गया, तो ठक जाएगा, तो बोड़ा टाइड हो गया, बोड़ा जाएगा जाएगागा लाएगा आएगा पारुषण कर डाएगा आएञे हो पना दो गवागागा जाएगा नहीं कर दोड़ा हो।